डीजल और पेट्रोल गाड़ियों के कारण बढ़ते प्रदूषण के मद्देनजर केंद्र सरकार ने फेम इंडिया योजना की शुरुआत की थी। इस योजना का उद्देश्य हाइब्रिड वाहनों को अपनाने और इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को गति देना है। इस योजना को और गति देते हुए भारी उद्योग मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने फेम इंडिया योजना के दूसरे चरण के तहत देश भर में 670 इलेक्ट्रिक बसों और 241 चार्जिंग स्टेशन को मंजूरी दी है। केंद्र सरकार ने 4 राज्यों महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात और चंडीगढ़ के लिए 670 इलेक्ट्रिक बसों की मंजूरी दी है। फेम इंडिया योजना के दूसरे चरण के तहत 5 राज्यों मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, गुजरात और पोर्ट ब्लेयर में 241 चार्जिंग स्टेशन बनाए जाएंगे। भारी उद्योग मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि इस फैसले से वाहनों के उत्सर्जन में कमी आएगी और जैव ईंधन पर निर्भरता कम होगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के दूरदर्शी नेतृत्व में इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स का प्रसार और प्रचार बढ़ रहा है। मैं अभी पिछले एक साल से ये इलेक्ट्रिकल गाड़ी उपयोग कर रहा हूँ और इलेक्ट्रिकल गाड़ी का बहुत अच्छा अनुभव है। 1 रुपये किलोमीटर फ्यूल कॉस्ट है। इलेक्ट्रिकल चार्ज जो होता है एक यूनिट में 10 किलोमीटर चलती है, तो 10 रुपये का एक यूनिट समझे तो भी 1 या 1.25 रुपये में ये 1 किलोमीटर चलती है। 670 ई बसेस, इसमें महाराष्ट्र को 240 दे रहे, गुजरात को 250 दे रहे, चंडीगढ़ को 80 दे रहे, गोवा को 100 बसें दे रहे हैं। और इसके साथ साथ केरल में और बाकी जगह बहुत ज़्यादा मात्रा में चार्जिंग स्टेशंस भी शुरू कर रहे हैं।